नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएँ हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद में ये बेल आइकन है, इसको भी क्लिक कर दें जाकि ताकि जब भी किसी भर्ती कोई अपडेट होगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और सबसे पहली जो सूचना है वो है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। लिखा है, इधर निर्णय के इंतजार में अटकी उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती। बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती में कट ऑफ कम करने संबंधी हाईकोर्ट के फैसले पर शासन के निर्णय नहीं लिए जाने से चार लाख से अधिक अभ्यर्थियों का भविष्य दांव पर लग गया है, जबकि हाईकोर्ट के आदेश पर अपील की मियाद भी निकल चुकी है। लेकिन विभाग ये फैसला नहीं कर पाया है कि वह एकल पीठ का निर्णय लागू करे या इसके खिलाफ अपील किया जाए। तो ये सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर लिखी हुई है कि अभी तक विभाग ये फैसला नहीं कर पाया है कि अब क्या होना चाहिए। मैंने भी आप लोगों को सबसे पहले और लगातार यह बात बताता रहा हूँ कि बेसिक शिक्षा विभाग में काफ़ी उहापोह है। कुछ अधिकारियों का कहना है कि डबल बेंच में अपील करना चाहिए और कुछ अधिकारी इसके खिलाफ हैं। जो अधिकारी इसके पक्ष में थे तो वो थे डॉक्टर प्रभात कुमार। उनका मन था कि डबल बेंच में अपील किया जाए कट ऑफ को बढ़ाने के लिए, लेकिन कुछ अधिकारियों ने रोका और इसी बीच में वो रिटायर हो गए। तो इसके बाद में ये सब पूरा मामला रुक गया। नीचे यहाँ पर लिखा है कि बता दें, विभाग ने 6 जनवरी 2019 को लिखित परीक्षा होने के बाद सहायक अध्यापक भर्ती के लिए कट ऑफ निर्धारित की थी और इसमें सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए कट ऑफ पैंसठ फीसदी और S C S T O B C के लिए साठ फीसदी तय किया गया था। इसके बाद शिक्षा मित्रों समेत अन्य अभ्यर्थियों ने लिखित परीक्षा के बाद कट ऑफ और अधिक कट ऑफ निर्धारित करने को लेकर के चुनौती दी थी। तो ये जो है मामला अभी विद्यार्थियों ने तो अपील कर दिया है और इसकी जो अगली सुनवाई है वो चौदह तारीख को है। और कुछ और केस कल भी फाइल हुए हैं, वो सभी जो केस हैं इकट्ठा टैग कर दिए गए हैं और चौदह तारीख को इस, इनकी सुनवाई होगी। लेकिन मुख्य बात यह है कि सरकार ने आखिरकार अभी तक अपील क्यों नहीं किया। नीचे लिखा है, तत्कालीन विभागीय अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार ने इस फैसले के खिलाफ अपील करने का प्रस्ताव रखा, पर वह एक माह में यह निर्णय नहीं करा सके कि अपील किया जाए या नहीं। इधर 30 अप्रैल को कुमार सेवानिवृत्त भी हो गए और रेणुका कुमार को विभागीय अपर मुख्य सचिव की जिम्मेदारी दी गई है। अब तक अब तक एकल पीठ के निर्णय के 40 दिन हो चुके हैं, लेकिन विभाग ने ना तो उनका फैसला ही माना और ना ही अपील करने पर निर्णय ले पाया है। जबकि योगी सरकार ने मार्च से पहले शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया पूरा कर नियुक्ति आदेश जारी करने की योजना बनाई थी और इसका लाभ लोकसभा चुनाव में मिलता। तो यहाँ पर लिखा हुआ है हाई कोर्ट के आदेश पर अपील की मियाद भी निकल चुकी है। तो दोस्तों, अगर यही स्थिति रही और अगर विद्यार्थी जो डबल बेंच में गए हैं इनको अगर स्टे नहीं मिला तो सरकार को रिजल्ट भी जारी करना पड़ जाएगा। और मैंने आप लोगों से बताया था कि विभाग में अभी तक इस तरीके की कोई बड़ी जानकारी नहीं है और विभाग डबल बेंच में जाने की तैयारी नहीं कर रहा है। यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि रेणुका कुमार जो अपर मुख्य सचिव हैं उनका एक बयान आया है, जब उनसे पूछा गया कि सरकार अभी तक डबल बेंच में क्यों नहीं गई और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का क्या होगा, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि उन्होंने कहा है कि मुझे कामकाज संभाले अभी चार या पाँच दिन ही हुए हैं। सहायक अध्यापकों की भर्ती के मामले में अपील करने का प्रस्ताव दिया गया है, अधिकारियों से बात करके जल्द ही निर्णय करूंगी। तो अब देखिए, इन्होंने बयान तो दिया है, जो भी जानकारी होगी जल्दी आपको मालूम हो जाएगी। हाई कोर्ट का जो सिंगल बेंच का ऑर्डर था उसमें ये साफ साफ लिखा था कि तीन महीने के अंदर इस भर्ती प्रक्रिया को पूरा किया जाए। डेढ़ महीने हो चुके हैं और लगभग डेढ़ महीने और बचे हैं, उसमें से हाई कोर्ट बंद रहेगा अगले महीने। खैर, सरकार जाए या ना जाए कोर्ट, विद्यार्थी कोर्ट पहुंच गए हैं और कोर्ट ने जितनी भी अपीलें हैं उनको स्वीकार भी कर लिया है। फिर शिक्षक भर्ती की एक और सूचना है, ये बात है बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। 2011 में जो भर्ती आई थी उसमें जो रिक्त पद थे उनके लिए विद्यार्थी कोर्ट गए थे और हाई कोर्ट ने कहा कि जो भी रिक्त पद हैं बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती के, उनको तीन माह के अंदर भरा जाए। यहाँ पर नीचे लिखा है कि प्राइमरी स्कूलों में प्रशिक्षु शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया में शेष बचे पदों पर भर्ती के मामले में हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को तीन माह में प्रकरण का निस्तारण करने के आदेश दिए हैं। अदालत ने बेसिक शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को इसके लिए जरूरी कदम उठाने को कहा है। न्यायमूर्ति राजेश सिंह चौहान ने यह आदेश उपमा चौधरी और अन्य की तरफ से दायर याचिका पर दिया है। तो जो बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती थी 2011 में, जिसमें टीटी के नंबर पर आधार माना गया, जिसमें टीटी के जो नंबर थे उसको आधार माना गया था और उसी आधार पर भर्ती पूरी हुई थी। बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस पद थे, छाछठ हज़ार छः सौ पच्चीस अभ्यर्थी उसमें नियुक्त हुए थे और छः हज़ार एक सौ सत्तर पद उसमें शेष रह गए थे। इन्हीं शेष पदों के लिए विद्यार्थी कोर्ट गए थे और विद्यार्थियों ने कहा कि उसी आधार पर इन पदों को भरा जाए जो पुराने अभ्यर्थी हैं।
और इसके लिए हाईकोर्ट ने आदेश दिया है। अगली सूचना है सिपाही भर्ती की। कटाफ से ज़्यादा अंक के बाद भी चयन नहीं होने पर जवाब तलब। जितने भी विभाग हैं उत्तर प्रदेश में, चाहे वो इंडिया में हो, सभी विभागों का यही हाल है। ये जितनी भी भर्तियाँ हैं सब हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चलती रहती हैं और उनकी वजह से परिणाम भी रुक जाता है। देखिए, इसमें लिखा है कि कटाफ से ज़्यादा अंक के बाद भी चयन नहीं होने पर जवाब तलब। सिपाही भर्ती में ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी थे जिनके कटाफ से ज़्यादा नंबर थे, लेकिन उनका चयन नहीं हुआ। विद्यार्थियों ने कहा कि जो विभाग ने कटाफ जारी किया था उससे अधिक नंबर थे और उन्होंने सभी परीक्षाएँ, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे वो फिजिकल हो, चाहे वो रिटर्न हो, सभी परीक्षाएँ उन्होंने पास की हैं और इसके बावजूद भी उनका चयन नहीं हुआ है। तो आखिर इस तरीके की गड़बड़ी कैसे हो जाती है सभी विभागों में? इसी के लिए हाईकोर्ट ने जवाब मांगा है कि आखिर ऐसा क्या हुआ। ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि याचियों ने कहा कि उनसे कम अंक पाने वाले अभ्यर्थी चयनित हो गए, जबकि भर्ती बोर्ड ने 15 दिसंबर 2018 को एक और कट ऑफ जारी किया था जिसमें मेरिट काफ़ी नीचे आ गई थी। इसमें आने वाले अभ्यर्थी भी चयनित हो गए थे, लेकिन उनका चयन फिर भी नहीं हो सका। बात उत्तर प्रदेश की ही नहीं है, सेंट्रल लेवल की जो भर्तियाँ हैं उनमें भी धांधलियाँ होती रही हैं और होती हैं। यहाँ पर लिखा है, कर्मचारी चयन आयोग के नतीजे पर लगी सुप्रीम कोर्ट ने जो रोक लगी थी उसको हटा दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने बृहस्पतिवार को कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की वर्ष 2017 के परीक्षा परिणाम घोषित करने पर लगी रोक हटा दी है। यह रोक शीर्ष अदालत ने ही लगाई थी। इस परीक्षा में उत्तर प्रदेश एवं बिहार के सात लाख, तो बात क्या थी कि जो सीजीएल 2017 की टीयर टू जो परीक्षा थी उसका प्रश्न पत्र लीक हो गया था। फरवरी मार्च 2018 में परीक्षार्थियों ने देश भर में प्रदर्शन किया था और बहुत सारे परीक्षार्थी सुप्रीम कोर्ट भी पहुँच गए थे। जाँच सीबीआई को सौंपी गई। सीबीआई ने एसएससी के कई अफसरों, परीक्षा नियंत्रकों को आरोपी बनाया था, यानी कि विभाग के अधिकारियों ने ही पेपर आउट करवाया था और करवाते हैं। इसके बाद पिछले साल 31 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने इस परीक्षा के परिणाम को, को घोषित करने पर रोक लगा दी थी और उस रोक को अब हटा दिया गया है। यहाँ पर कोर्ट के मामले में भी जानकारी दी हुई है कि पीठ कर्मचारी चयन आयोग की 2017 की परीक्षा में हुए पेपर लीक मामले पर शांतनु कुमार की तरफ से दाखिल याचिका पर सुनवाई कर रही है। शांतनु ने याचिका में कहा था कि इस परीक्षा में बड़े स्तर पर गड़बड़ी हुई है और इस परीक्षा के जरिए केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों, मंत्रालयों में कर्मचारियों की नियुक्ति की जाती है। तो बहुत ही बड़ा विभाग है, इसमें बहुत सारी भर्तियाँ होती हैं और अच्छे पदों पर भर्तियाँ होती हैं, लेकिन एसएससी में भी समय समय पर आरोप लगते रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी परेशान हो गए, इतने सारे सर्विस मैटर आते हैं, भर्तियों से संबंधित केस आते हैं, एक एक भर्ती के 50-50 केस आ जाते हैं, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो या कोई भी भर्ती हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी की भर्ती हो।
तो इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि प्रतियोगी परीक्षाओं को फुल प्रूफ बनाएगी कमेटी। सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाने का आदेश दिया गया है, दिया है, जिससे जो भर्तियाँ हैं उनकी धांधली पर रोक लगे और शुचिता बनी रहे। ये देखिए, ये लिखा प्रतियोगी परीक्षाओं को फुल प्रूफ बनाएगी कमेटी। शीर्ष अदालत ने बृहस्पतिवार को शैक्षणिक संस्थानों और नौकरी के लिए आयोजित होने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं को फुल प्रूफ बनाने के लिए एक हाई पावर कमेटी भी गठित की है। पीठ ने इस कमेटी का प्रमुख सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जी एस सिंघवी को बनाया है। साथ ही सात सदस्यीय कमेटी में इन्फोसिस के पूर्व प्रमुख नंदन नीलेकणी और भारत में पहला सुपर कंप्यूटर बनाने वाले वैज्ञानिक विजय भटकर, गणितज्ञ आर एल करंदीकर, संजय भारद्वाज भी शामिल होंगे। ये कमेटी तीन महीने के भीतर अपने सुझावों की रिपोर्ट देगी और ये कमेटी बताएगी कि परीक्षाएँ किस तरीके से हों, क्या व्यवस्था हो जिससे पेपर आउट इत्यादि ना हो, कोई धांधली ना हो सके। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा है पीसीएस जे मेंस का परिणाम फंसा। पीसीएस जे 2018 की मुख्य परीक्षा के परिणाम के लिए अभ्यर्थियों का इंतजार बढ़ता जा रहा है। कापियाँ जांचने के काम में देर होने के कारण रिजल्ट फंसा हुआ है। अगर आयोग इस माह रिजल्ट जारी कर देता है तो इसके बाद भी अंतिम चयन परिणाम आने में कम से कम दो माह का वक्त लगेगा। पीसीएस जे के 610 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा पिछले साल 16 दिसंबर को आयोजित की गई थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दे रखा है कि अंतिम चयन परिणाम मई में जारी कर दिया जाएगा। ऐसे में आयोग ने प्रारंभिक परीक्षा आयोजन के 20 दिनों के पाँच पाँच जनवरी को प्री का रिजल्ट घोषित कर दिया था, जिसमें छः तो ये सब पूरी कहानी इसमें लिखी हुई है। मुख्य बात यह है कि आखिरकार ये परिणाम आ, आ क्यों नहीं रहा? आ इसलिए नहीं रहा है कि इस बार अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा है और जो कापी जांचने वाले परीक्षक हैं उनकी संख्या सीमित है और ज़्यादातर जो विशेषज्ञ हैं वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग आना नहीं चाहते हैं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के विवाद में पड़ना नहीं चाहते हैं, क्योंकि सीबीआई जांच हो रही है, समय समय पर धांधली की शिकायत होती रही है। तो ये मुख्य बात है। यहाँ पर लिखा है कि कापियाँ जांचने वाले परीक्षकों की संख्या सीमित है, इस वजह से कापियाँ जांचने में वक्त लग रहा है। मई के तहत तक मेंस का रिजल्ट आ सकता है, यानी कि मई के लास्ट में मेन, मेंस का रिजल्ट आ सकता है और इसके बाद में साक्षात्कार होंगे। इसमें कम से कम एक माह का वक्त लगेगा। ऐसे में अभ्यर्थियों को अंतिम चयन परिणाम के लिए कम से कम दो माह तक इंतजार करना पड़ सकता है। तो लोक सेवा आयोग में बहुत सारे जो पद हैं वो रिक्त हैं, खासतौर से सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी के जिन जो किसी भी भर्ती के मुख्य कर्मचारी होते हैं। उसके बाद में जो मुख्य परीक्षा का परिणाम है, चाहे वो पीसीएस 2017 हो या पीसीएस जे 2018, तो लोक जैसे कि मैंने अभी बताया कि लोक सेवा आयोग के विवाद में कोई पढ़ना नहीं चाहता है। इतनी ज़्यादा धांधलियाँ होती रही हैं, इतनी ज़्यादा विवाद होते रहे जिससे विशेषज्ञ यहाँ आने से डरते हैं और यहाँ की कापियाँ जांचने से डरते हैं। पिछले जो विशेषज्ञ थे उनको लगातार सीबीआई के सामने पेश होना पड़ पड़ता रहा है।
इसी वजह से लोक सेवा आयोग की जो कार्यप्रणाली है वो काफ़ी धीमी है। इसके बाद में अगली सूचना है एक भर्ती की, लिखा है नीति आयोग में यंग प्रोफेशनल के साठ पदों पर भर्ती। और इसको आप लोग देख लीजिए, इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और आपको वेबसाइट भी बता दूंगा। लिखा है नीति आयोग ने यंग प्रोफेशनल के कुल साठ पदों को भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो देख लीजिए बाईस मई दो हज़ार उन्नीस है। और इसमें अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग पद हैं बहुत सारे। अधिकतम इसकी जो उम्र है वो बत्तीस वर्ष है, वेतन इसका साठ हज़ार, काफ़ी अच्छा वेतन है। और इस पर जो भर्ती होगी वो लिखित परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर होगी। वेबसाइट देख लीजिए आप लोग NITI dot G O V dot in. यहाँ पर जाने के बाद में आपको कैरियर सेक्शन पर जाना होगा और कैरियर सेक्शन में जा कर के आप लोग भर्ती का विज्ञापन देख सकते हैं और वहीं से आप ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये सूचना अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।